अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। तो पिछले जो वीडियो थी उसमें हमने पढ़ा था ए प्रेयर, इसका हमने कितने तीन पैरे पढ़े थे। तो उम्मीद है कि आपको वो तीन पैरे याद होंगे। यानी ये एक प्रेयर है, यानी एक बच्चा जो है, बच्चे अल्लाह से दुआ मांगते हैं अपने, यानी क्या मांगते हैं वो अल्लाह से, अल्लाह से वो अपने लिए दुआ मांगते हैं कि उन्हें अल्लाह सच्चा बना दे, अच्छा बना दे, हर एक के साथ वो यानी वफ़ादारी से रहें, सच्चाई के रास्ते पर उनको चला दे। तो ये सारी चीज़ें की दुआ जो बच्चा जो है वो अल्लाह से माँगता है। आज हम इसके नेक्स्ट वाले दो पैरे जो बचते हैं वो पढ़ेंगे। Just to be cheery if thing go wrong, to send away sorrow just with a song. Just to be cheery, cheery क्या होता है? खुशहाल। इफ़ थिंग्स गो रॉन्ग यानी अगर कभी हमारे साथ गलत हो जाए, ज़िंदगी में कोई चीज़ गलत हो जाए तो हमें उसमें भी क्या रहना है? खुश रहना है। या अल्लाह हमें ऐसी तौफीक दे कि हम उसमें भी खुश रहें। To things to send away sorrow यानी हमारा, हमें अगर अल्लाह ना करे कभी ज़िंदगी में कोई गम आ जाए तो हम उस गम में भी खुश रहें। हमें यानी कि गम में भी अगर हमारे साथ बुरा हो जाए तो उस वक़्त भी हम क्या करें, हम हम यानी कि उसको बुरा ना बोलें, बल्कि हम हम क्या करें, उसको भी खुश दिली से, सब्र से उस गम पे भी हम सब्र करें और उस गम को हम दूर भगा दें जस्ट विद सॉन्ग, यानी कि गुनगुना के, गाना गा के हम उस गम को दूर भगा दें। Whether the hour if is dark or bright, help me to loyal to thee to thee and right. Whether the hour is dark or bright यानी अगर दिन का वक्त हो या रात का वक्त हो, यानी अंधेरा हो या उजाला हो, हेल्प टू बी लॉयल यानी लॉयल होता है वफ़ादार, यानी कि मैं वफ़ादारी मुझे क्या बना दे, वफ़ादार बना दे, हेल्प वाला बना दे, टू दी एंड राइट और सीधे, और हम और मुझे क्या कर दे, सीधी राह पे चला दे। ये बच्चा जो है ये अल्लाह से ये दुआ माँगता है, अपने लिए दुआ माँगता है कि अगर कभी मुझे ज़िंदगी में गम हो, यानी हमारे साथ कुछ गलत हो जाए मेरे साथ, तो मुझे तौफीक दे ए अल्लाह कि मैं उस सिचुएशन में भी खुश रहूँ, यानी मेरे चेहरे पर कोई दुख के आसार नुमाया ना हो, और मैं अपने गम को किससे दूर भगा दूँ, एक गाना गा के, कोई भी मतलब गुनगुना के मैं मतलब ऐसा लगे कि मुझे जैसे कोई गम है नहीं। यानी अगर अंधेरा हो या रोशनी हो, ए अल्लाह हर वक्त मुझ मेरी मदद करना, टू बी लॉयल यानी मुझे वफ़ादार सी वफ़ादार बना दे, मैं तेरे साथ वफ़ा करने वाला बन जाऊँ, टू दी एंड राइट और मुझे क्या दिखा दे, सही राह दिखा दे, सीधे रास्ते पे चला दे।
तो ये पोएम्स हमारी ख़त्म हो गई। तो अब हम इस सारी को रिपीट करेंगे। Just to be tender, just to be true, just to be glad the whole day thought, just to be merciful, just to be mild, just to be trustful as a child, just, just to be gentle, kind and sweet, just to be helpful with a willing feet, just to be cheery if things go wrong, to send away sorrow just with a song. Whether the hour is dark or bright, help me to loyal to thee and right. अब आप बच्चा क्या करोगे, अपनी नोटबुक पे इन वर्ड मीनिंग के मीनिंग लिखोगे। चेरी, चेरी का मीनिंग लिखो खुशहाल, खुश रहना। रॉन्ग, रॉन्ग आपको पता है गलत हो जाना। सारो दुख, सेंड भगा देना, सांग गाना। हॉर होता है घंटा, डार्क अंधेरा, ब्राइट रोशनी। लॉयल होता है वफादार, राइट होता है सीधा। ये वर्ड मीनिंग है, या आप अपनी कॉपी में लिख लो, लिख लेना। वीडियो जब आप देखोगे तो वीडियो उस टाइम आप अपनी नोटबुक रखना अपने साथ, तो उस पर ये वर्ड मीनिंग लिख लेना। नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह हम एक्सरसाइज करेंगे, क्वेश्चन करेंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, हैव अ नाइस डे।